अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। तो देखिए फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हमने जो तीन से लेकर छः साल तक की बेबी के लिए फुल बाजू sweater step by step बनाना स्टार्ट किया है। आज इस sweater की पार्ट नंबर फाइव है। इससे पहले मैंने चार पार्ट अपलोड की है, जिसमें मैंने बैक पार्ट में फंदे लेना, डिज़ाइन एडजस्ट करना, मुद्दे की कटाई, फिर फ्रंट पार्ट की जो है गोल गले की कटाई और फिर इस sweater के जो गला है उसके लिए कितने फंदे उठाने हैं, तो वो मैंने पूरा डिटेल्स में आपको बताई है, जो कि चारों वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और आज इसके पार्ट नंबर फाइव है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे इस sweater की हमें स्लिप कित कैसे बनानी है, इसमें कितने फंदे लेने हैं, साइडों से कितने फंदे बढ़ा के इसमें डिज़ाइन को कैसे सेट करनी है और उसके बाद इसकी लंबाई कितनी रखनी है, फिर इसकी जो सिलाई है वो कैसे करनी है, पूरा मैं आपको डिटेल्स में इसको बताऊंगी और इसकी फ़ाइनल लुक भी आपको इसी वीडियो में दिखा दूंगी इसमें सिलाई वगैरह करके। तो देखिए आज ये पार्ट नंबर फाइव है, इसमें हम स्लिप बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं इसके वीडियो और देखते हैं स्लिप को हम कैसे बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, एक स्लिप मैंने तैयार कर ली है, जो कि इस तरीके से इसकी लुक आई है। देखिए ये साइडों से मैंने इसमें फंदे बढ़ाते बढ़ाते इसमें डिज़ाइन को भी एडजस्ट किया है और इसकी टोटल लंबाई कंप्लीट की है। इसकी जो शेप है कुछ इस तरीके से आई है। कटिंग भी मैंने थोड़ा सा डिफरेंट किया है, बाकी स्लिप जैसे हम बनाते हैं उससे थोड़ा सा डिफरेंट कटिंग इसमें मैंने की है। फ्रेंड्स स्लिप को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने बॉर्डर में डिज़ाइनर फंदे डाले हैं, तो उल्टे हाथ से मैंने फंदे डाले हैं, तो एक सिलाई मैंने उल्टे तरफ से उल्टा उल्टा बना ली है। उसके बाद एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा करते हुए मैंने इसमें जो है इस तरीके से बॉर्डर बना ली है। बॉर्डर की जो लंबाई है वो टोटल जितने अपने पल्ले में बनाई है उतना ही आपको यहाँ पर बनानी है। तो यहाँ पर मैंने 48 फंदे से इसको स्टार्ट किया है, क्योंकि मेरी जो ऊन है काफ़ी ये पतली ऊन है, थ्री प्लाई में ये देखिए काफ़ी पतली ऊन है, इसके लिए मैंने यहाँ पर 48 फंदे से इसको स्टार्ट किया है। अगर आपकी बर्धमान की कोई मोटी ऊन है तो उससे आप यहाँ पर 40 फंदे से इसको स्टार्ट कीजिए, चालीस फंदे डाल लीजिए, उसके बाद इस तरीके से बॉर्डर बना लीजिए। फिर आपको जो है जितनी बॉर्डर की लंबाई रखनी है, अगर आपने चौदह सिलाई रखनी है तो तेरह सिलाई कंप्लीट कर लीजिए और जो लास्ट सिलाई बनेगी फोर्टीन रो फोर्टीन रो वो उल्टी तरफ से बनेगी, उसमें आपको फंदे को भी इंक्रीज़ करनी है। तो यहाँ पर मेरी जो है सोलह सिलाई की ये बॉर्डर बनाई है, तो मैंने पहले पंद्रह सिलाई बना ली है और सोलहवीं सिलाई जो सिक्सटीन रो है वो उल्टी तरफ से मैंने यहाँ पर छः फंदे बढ़ा दिए। मेरी डिज़ाइन के हिसाब से है, डिज़ाइन मेरी चार चार फंदों के मल्टीपल चलती है और लास्ट में दो फंदा एक्स्ट्रा लेना होता है, तभी डिज़ाइन मेरी प्रोजेक्ट पे इस तरीके से सेट हुई है। तो यहाँ पर मेरी जो है फोर फोर के मल्टीपल आ रही थे टोटल, और मैंने फिर एक डिज़ाइन एक्स्ट्रा और दो फंदे एक्स्ट्रा, तो टोटल मैंने छः फंदे बढ़ाए हैं। तो यहाँ पर मेरे जो अभी फंदे हैं सिलाई में फोर्टी से हम फोर्टी एट से हमने स्टार्ट किया है और ऊपर छः फंदे बढ़ा दिए, फिफ्टी फोर फंदे हैं मेरे इस पल्ले में अभी। तो अब मुझे ये डिज़ाइन सेट करनी है और साइडों से फंदे कैसे बढ़ानी है वो मैं आपको दिखाती हूँ।
और ये मैं पूरा बनाऊंगी दस नंबर की सिलाई से। तो आप ये डिज़ाइन की फर्स्ट रो जैसे हमने यहाँ पर आपको बताई है पल्ले में वैसे ही बनानी है। दो सीधा दो उल्टा दो सीधा करते हुए दो सिलाई बनानी है, जो कि सीधी तरफ से भी बनानी है और उल्टी तरफ से। तो सीधी तरफ से पहले हम स्टार्टिंग करेंगे दो सीधे से। तो पहले फंदे को बेस कलर से ही आपको बनानी है। पहले फंदे को ऐसे स्लिप किया, फिर दूसरा फंदा सीधा, फिर ऊन अपनी तरफ दो फंदे उल्टे। तो इस तरीके से करते हुए ऊन पीछे दो सीधे, तो ऐसे करते हुए हम बना लेंगे दो सीधा दो उल्टा करते हुए लास्ट तक। उसके बाद मैं रॉन्ग साइड से थोड़ा सा आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने लास्ट तक कंप्लीट कर ली है और लास्ट के दो फंदे मेरे ये सीधे आए हैं। तो इस तरीके से मैं इसको सीधा बना लेती हूँ। तो पहली सिलाई डिज़ाइन की सीधे साइड से हमारी ये कंप्लीट हो गई है। अब ये दूसरी सिलाई रॉन्ग साइड से, यहाँ पर जो फंदा आपका जैसा है ये उल्टे है इसे हम उल्टा बनाएंगे, सीधे है इसे सीधा बनाएंगे। तो जो फंदा आपका जैसा दिखेगा वैसे ही बनाते हुए इस रो को कंप्लीट करनी। लास्ट में हमने ये सीधे बनाए तो ये रॉन्ग साइड से स्टार्टिंग में उल्टे आए, तो इनको हम उल्टा बनाएंगे। पहले फंदे को ऐसे स्लिप किया, फिर इसे उल्टा, फिर उन वापस पीछे की तरफ ले जाएंगे। दो फंदे हमने उल्टे बनाए सीधी तरफ से, तो ये सीधे आएंगे रॉन्ग साइड से, तो इससे हम ऐसे सीधा बना देंगे। तो ऐसे ही हम डिज़ाइन की ये सेकेंड रो रॉन्ग साइड से लास्ट तक कंप्लीट करेंगे। और उसके बाद इसमें आपने जो भी कलर लगानी है वो उसको आप यहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए। तो इसको मैं करके फिर आगे आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने उल्टी सिलाई कंप्लीट कर ली है और यहाँ पर मैंने ये वाइट कलर का ऊन लगा ली है जो कि मेरी डिज़ाइन के लिए है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारी जो डिज़ाइन की ये फर्स्ट रो स्टार्ट होगी वो हमारी जो नेक्स्ट कलर है उससे होगी। तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा हम ऐसे कर लेंगे और उसके बाद ऐसे फंसा के, तो देखिए हमारे डिज़ाइन की ये फर्स्ट रो जो कि दूसरे कलर से होगी। तो पहले दो फंदे को हम ऐसे स्लिप कर लेंगे, जो कि हमारे सीधे फंदे हैं उनको हमें स्लिप करनी है, और जो दो फंदे उल्टे हैं उन्हें हमें ये बनानी है। तो इसके लिए थोड़ा सा इसको उनको खींच के ऐसे सीधे बना देंगे दूसरे कलर से। तो यहाँ पर हमें अब छः सिलाई के बाद सिक्स रो के बाद हमें फंदे बढ़ाने हैं। तो पहले यहाँ पर डिज़ाइन मैंने एडजस्ट करके आपको दिखा दी है। इसी तरीके से आपको और चार सिलाई बनानी है, क्योंकि हमने दो सिलाई नीचे बनाई है और ऊपर हम और चार सिलाई बनाएंगे, टोटल छः सिलाई बना लेंगे। उसके बाद हम साइडों से फंदे बढ़ाना स्टार्ट करेंगे। तो पहले मैं छः सिलाई टोटल बना लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने छः सिलाई कंप्लीट कर ली है, जो कि वाइट कलर से मेरी जो चार सिलाई है वो और बेस कलर से मेरी दो सिलाई, टोटल छः सिलाई मैंने बना ली है। अब मुझे यहाँ पर फंदे को इंक्रीज़ करना है साइडों से, जैसे कि एक फंदे हम यहाँ से इंक्रीज़ करेंगे और एक फंदा यहाँ से, तो इसकी शेप जो है स्लीव की वो आएगी। तो इसके लिए देखिए पहले फंदे को ऐसे सीधा बनाएंगे, क्योंकि जब हम इसको सीधा बनाएंगे ये जो ऊन है इसको फंसाएंगे। वाइट कलर से हमें यहाँ पर फंदे को इंक्रीज़ करना है, जो कि ये जो फंदा है हमारे डिज़ाइन के हिसाब से उल्टा फंदा बनेगी, लेकिन अब हम इसको उल्टा नहीं बनाएंगे, इसको हम सीधा बनाएंगे क्योंकि फंदे इंक्रीज़ करने हैं इसके लिए।
ये देखिए ऐसे लेंगे फंदे को और एक बार सीधा बनाएंगे, फिर बैक साइड से सिलाई डाल के एक बार ऐसे सीधा बना देंगे। तो एक फंदे में से हमने दो फंदे बना दिए और जब हम उल्टी तरफ से आएंगे, इसमें अगर हमें डिज़ाइन रिपीट करनी है तब हम पहले फंदे को उतार के फिर दो दो फंदे उल्टे बना देंगे, जो कि हमारी डिज़ाइन भी अच्छे से सेट हो जाएगी। तो अब ये दो फंदे जो है वो सेंटर के ये हमें सीधे बनाने हैं डिज़ाइन के हिसाब से, इन्हें हम सीधा बनाएंगे। फिर ऊन अपनी तरफ करके ये दो फंदे हमें उल्टे बनाने हैं, इसे हम उल्टा बना देंगे। तो ऐसे करते हुए यहाँ से हमने एक फंदा बढ़ा दिया, तो ये लास्ट दो फंदे रहने तक इसको डिज़ाइन रिपीट करते हुए यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने लास्ट तक कंप्लीट कर ली है। अब हमें इस वाले फंदे पे फंदे इंक्रीज़ करने हैं, लेकिन ये डिज़ाइन के हिसाब से हमें उल्टा बनानी है। अब हम इसको उल्टा नहीं बनाएंगे, ऐसे सीधा बनाएंगे। एक बार फिर बैक साइड से सिलाई डाल के फिर से इसी में से फंदे निकालेंगे। तो एक फंदा जो है, एक फंदे में से हमने दो फंदे बना दिए, फिर ऊन अपनी तरफ करके ये उल्टा बना देंगे। तो 54 फंदे थे, दो साइड से हमने दो फंदे बढ़ा दिए, टोटल 56 फंदे अब सिलाई में हैं। अब ऐसे ही रिपीट करते हुए इस सिलाई को हम पूरा कंप्लीट करेंगे। देखिए पहले फंदे को यहाँ पर हम स्लिप कर लेंगे, उसके बाद दो फंदे यहाँ पर थोड़ा सा दिखा देती हूँ डिज़ाइन बना के। तो ये पहले फंदे को ऐसे स्लिप कर लेंगे, फिर ऊन जो है हमारी ये पीछे की तरफ ही रहेगी, ये दो फंदे हम सीधे बनाएंगे जो कि डिज़ाइन के हिसाब से बनेगी। फिर ऊन अपनी तरफ करके ये दो फंदे हमें उल्टे बनाने हैं क्योंकि हमने सीधे बनाए थे। तो ऐसे ही डिज़ाइन हम एडजस्ट करेंगे और पूरी सिलाई लास्ट तक कंप्लीट करेंगे। लास्ट में एक फंदा आपको उल्टा बनानी है। तो पहले मैं इस सिलाई को कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने लास्ट तक कंप्लीट कर ली है। इस वाले फंदे को अब हम उल्टा बना देंगे लास्ट के। तो अब फिर से हमें यहाँ से छः राउंड बनानी है, छः रो हमें बनानी है, सिक्स रो। पहली सिलाई सीधी तरफ से, दूसरी सिलाई रॉन्ग साइड से, फिर तीसरी सिलाई सीधी तरफ से, फिर चौथी सिलाई रॉन्ग साइड से, फिर पांचवी सिलाई सीधी तरफ से और छठी सिलाई रॉन्ग साइड से। इस तरीके से हम छः सिलाई बनाएंगे। उसके बाद एक फंदा साइड से यहाँ पर इंक्रीज़ करेंगे। और ये जो छः सिलाई मैंने आपको बताई है ये आपको डिज़ाइन के हिसाब से ही बनानी है। तो ये डिज़ाइन आपकी आठ सिलाई में बनके कंप्लीट होती है। तो यहाँ पर मेरी जो है छः सिलाई बनके कंप्लीट हुई है और दो सिलाई बनेगी सेम इसी कलर से। उसके बाद कलर चेंज करके आपको इसमें से चार सिलाई बना के फिर आपको यहाँ पर फंदे को इंक्रीज़ करनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने छः सिलाई और बना ली है क्योंकि मुझे एक बार और आपको दिखानी है, फिर आपको इसी को रिपीट करते हुए आगे आगे जानी है। तो ये पहले हम जो है इस फंदे को स्लिप कर लेंगे या फिर आप चाहे तो सीधा बना सकती है। और फिर देखिए ये नीचे से हम फंदे को उठाएंगे क्योंकि डिज़ाइन भी हमें अभी रिपीट करनी है इन दो फंदों में। तो ये जो नीचे से ये वाला लूप है इसको उठाएंगे और यहाँ से सिलाई डालेंगे। देखिए हल्के से इसको उठाया, इसको यहाँ से सिलाई डाल के सीधा बना देंगे। तो ये हमने एक फंदा और बना दिया। फिर इन दो फंदों को हम सीधा बना देंगे।
और जब आप उल्टी सिलाई बनाएंगे, इन दो फंदों को आपको सीधा बनानी है और इन दो फंदों को आपको उल्टा बनानी है डिज़ाइन के हिसाब से। तो इसलिए मैंने यहाँ से फंदे उठाए, नहीं तो आप चाहे तो एक का फंदे में से दो फंदा भी आप बना सकते हैं। फिर उन अपनी तरफ करके ये दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, जो कि हमारे डिज़ाइन की फिफ्थ रो बनती है। वैसे ही बनाते हुए ये लास्ट तक जाएंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, ऊन अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे बनाएंगे। इसी तरीके से रिपीट करते हुए हम लास्ट यहाँ तक बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने लास्ट तक कंप्लीट कर ली है। अब लास्ट यहाँ पर देखिए, यहाँ से फंदे को उठाएंगे, ये जो सीधा फंदा है यहाँ से फंदे को उठा के देखिए, थोड़ा सा दिखा देती हूँ, सॉरी, ये देखिए यहाँ से फंदे को उठाएंगे और इस फंदे को हम ऐसे सिलाई में लेके सीधा बना देंगे, ताकि यहाँ पर जाली भी ना पड़े और हमारे फंदे भी आराम से जो है इंक्रीज हो। और ये लास्ट का फंदा हमने ये सीधा बना दिया। अब इसी तरीके से फिर से रॉन्ग साइड से आपके डिज़ाइन के हिसाब से बनेगी। ये जो दो फंदे सीधे हैं सीधी साइड से, इनको हमें उल्टा बनानी है और स्टार्टिंग के दो फंदे सीधे बनाने हैं। थोड़ा सा दिखा देती हूँ, ये देखिए स्टार्टिंग के ये दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक दो, ऊन अपनी तरफ करके ये दो फंदे उल्टे बना देंगे। तो अब इसी को रिपीट करनी है, दो सीधा, ऊन आगे, दो उल्टा। तो ऐसा करते हुए इस सिलाई को पूरा बना लेंगे। उसके बाद फिर से हम क्या करेंगे, देखिए थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ दूसरे स्लीव में। अब इसी को आपको रिपीट करते हुए जानी है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने इसमें इसी तरीके से बनाई है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार। चार बार हमने छः सिलाई के बाद इस फंदे को बढ़ाया है। उसके बाद हर चार सिलाई के बाद, जैसे हमने छः सिलाई बनाई है ना, उसी तरीके से हम चार सिलाई बनाएंगे, दो फंदे दोनों साइड से इंक्रीज़ करेंगे। इस तरीके से बनाते हुए आ, मतलब फंदे को इंक्रीज़ करते हुए हम ये लास्ट यहाँ तक बना लेंगे। डिब्बी के हिसाब से देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह डिज़ाइन की ये डिब्बी हम पूरा इसमें बना लेंगे, जो कि हमारे फंदे को इंक्रीज़ करना है, डिज़ाइन को भी एडजस्ट करते हुए बना लेनी है। चार बार हम छः सिलाई के बाद बढ़ाएंगे और बाकी जो है हम चार चार सिलाई के बाद एक एक फंदा दोनों साइड से बढ़ाते हुए इसमें देखिए एक बार, दो, तीन, चार, फिर ये यहाँ से यहाँ तक जब बनाएंगे तो ये चार चार सिलाई के बाद एक एक फंदा दोनों साइड से बढ़ाते हुए जाएंगे। और टोटल इस पल्ले में आपके जो है 90 से ऊपर फंदे होने चाहिए, 90 से लेके 95 तक फंदे आप इसमें रखिए, क्योंकि हमारे जो पल्ले में फंदे होते हैं उतना ही लगभग हमें यहाँ पर इंक्रीज़ करनी है। ये थोड़ा सा आपको इस तरीके से फोल्ड दिख रही है क्योंकि ये उल्टे उल्टे फंदे बने हैं, इसके लिए ये फोल्ड हो रहा है। लेकिन ये जब हम इसको सिलाई करेंगे पल्ले के साथ तो ये बिल्कुल स्ट्रेट रहेगी इस तरीके से। तो इसी तरीके से दोनों साइड से फंदे को बढ़ाते हुए इसकी लंबाई में पूरा कंप्लीट कर लेती हूँ। उसके बाद इसमें मैंने थोड़ा सा जो है डिफरेंट कटिंग की है इस तरीके से गुलाई लाने के लिए, वो मैं आगे आपको दिखाती हूँ।
क्योंकि ये जो कटिंग है ये भी बहुत तरीके से हम कर सकते हैं। तो मैं एक तरीका आपको इसमें बताऊंगी जो कि मैंने इसको ये गुलाई देने के लिए की है। इस तरीके से मैं इसको बना लेती हूँ। टोटल मैं इसमें 90 से ऊपर फंदे बढ़ा लेती हूँ। 90 से ऊपर मतलब 95 तक फंदे इसमें बढ़ाने हैं, इससे ज़्यादा नहीं। तो ऐसे ही आप काउंट करते जाइए इसमें फंदे को बढ़ाते हुए। अगर आपके फंदे का कम लग रहे हैं तो आप यहाँ तक आप चार चार सिलाई के बाद बना बढ़ा लीजिए। उसके बाद आप दो दो सिलाई के बाद भी फंदे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि ये जो हिस्सा बनती है ये आपकी जो है थोड़ा ढीला बने तो अच्छा रहेगा, लेकिन यहाँ पर आपकी फिट आनी चाहिए। ये जो पोर्शन है यहाँ पर आपकी फिट आनी चाहिए, लेकिन आर्म होल तक आपकी जो है आप अगर थोड़ा सा ढीला रखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसमें आप दो दो सिलाई के बाद भी फंदे को इंक्रीज़ कर सकती है। तो इसको पूरा मैं बना के फिर आगे आपको इसका आ, कटिंग कैसे करनी है वो बताती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, स्लिप की जो लंबाई है वो कंप्लीट हो गई है और यहाँ पर टोटल फंदे जो है मेरे 94 फंदे हैं। तो आप कोशिश कीजिएगा कि आपकी जो फंदे हैं वो 90 से ऊपर हो और 100 तक फंदे आप इसमें रख सकते हैं। इस तरीके के ऊन में देखिए ये बिल्कुल पतली वाली ऊन है, अगर मोटी ऊन है तो आप यहाँ पर 90 फंदे भी टोटल रख सकती है। और यहाँ पर डिज़ाइन देखिए इस तरीके से साइडों से जितने फंदे आ रहे थे वो दो दो फंदे जो है अगर हो गए तो वो मैंने डिज़ाइन को भी एडजस्ट कर दिया है इस तरीके से। और यहाँ पर देखिए इसकी जो टोटल लंबाई है वो मैंने इंच टेप से कितना बनाई है, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक लगभग तेरह इंच इसकी लंबाई है। और जब हम इसकी कटाई करेंगे तो ये थोड़ा और एक या एक या डेढ़ इंच बन जाएगी, जिससे कि इसकी टोटल लंबाई कंप्लीट हो जाएगी। और अगर मैं आपको डिज़ाइन के हिसाब से बताऊँ तो यहाँ पर जो डिज़ाइन ये देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह डिज़ाइन की ये मैंने डिब्बी डाल दी है और एक एक डिज़ाइन की डिब्बी आठ सिलाई में बनती है। तो देखिए इतना मैंने अपने अकॉर्डिंग लंबाई इसको की है। अगर आपको ये छोटा लग रहा है तो आप इसे ज़्यादा और लंबा बना सकती है और अगर आपको ये थोड़ा बड़ा लग रहा है तो आप जो है अपने हिसाब से यहाँ तक भी इसकी लेंथ रख सकती है। ये जो बनती है ये पूरा मेज़रमेंट आप अपने हिसाब से भी बना सकते हैं। अगर आपको लंबा चाहिए तो आप थोड़ा और बना लीजिए और अगर आपको इससे भी छोटा चाहिए तो आप इसमें ये जो डिब्बी मैंने डाली है इसमें आप कम करके इसको छोटा भी बना सकती है। अब इसकी गलाई हम कैसे करेंगे, इसकी जो कटाई है वो कैसे करनी है। जितने फंदे हमने मुद्दे पे कटिंग की है पहले तो हम उतना ही करेंगे। तो इसमें थोड़ा सा चेंज करेंगे क्योंकि अगर आप इसको थोड़ा सा इस तरीके का गुलाई आप देना चाहती हैं, ये देखिए स्लीव में मैंने थोड़ा सा गुलाई इसमें दी है इस तरीके से, तो इसके लिए हमें थोड़ा सा इसमें चेंज करनी है। वो कैसे करनी है देखिए, पहले सिलाई में हम यहाँ पर सीधी तरफ से चार फंदे कटाएंगे जो कि हमारी ये कलर चेंज करनी है। तो कलर चेंज करने के बाद सीधी तरफ से हम पहले चार फंदे कटाएंगे और रॉन्ग साइड से भी हम पहले चार फंदे कटाएंगे, उसके बाद तीन, फिर रॉन्ग साइड से तीन फंदे कटाएंगे, फिर सीधे साइड से तीन फंदे कटाएंगे, फिर रॉन्ग साइड से तीन फंदे, उसके बाद दो फंदे कटाएंगे सीधे साइड से और रॉन्ग साइड से दो फंदे, और बाकी जितने फंदे बचते हैं उसको हम एक साथ निकाल देंगे। तो एक बार मैं आपको कटाई बता देती हूँ, बाकी ऐसे ही डिज़ाइन के साथ आपको करनी है। तो देखिए ये कटिंग की पहली सिलाई जा रही है हमारी, इसमें हमें कलर भी चेंज करनी है और कटाई भी डालनी है। तो इसके लिए पहले फंदे को ऐसे दूसरे कलर से सीधा बना देंगे।
देखिए ऐसे करके। और ये सेकंड फंदा भी हम सीधा बनाएंगे, लेकिन इससे पहले इस वाले ऊन को हम यहाँ पर फंसा देंगे क्योंकि ये हमें फिर कट करना है। और इसके ऊपर से देखिए ये फर्स्ट वाले फंदे को ऐसे गिरा देंगे, एक फंदा इसको लिया, ऐसे फंसाया, सीधा बनाया, दो फंदा इसको लिया, इसको ऐसे फंसाया, ये सीधा बनाया, तीन ऐसे लिया, इसको फंसाया और ये चार। और उसके बाद डिज़ाइन के हिसाब से पूरी सिलाई हम बनाएंगे। देखिए ये दो फंदे और ये दो फंदे भी हम सीधे बना देंगे, स्लिप नहीं करेंगे क्योंकि फिर सीधी तरफ से हमें यहाँ पर घटाना भी है। और यहाँ से देखिए डिज़ाइन हम रिपीट करेंगे तो ये स्टार्टिंग में जितने फंदे आपके सीधे बनाने हैं डिज़ाइन के हिसाब से आप बना लीजिए। और अगर आप चाहें तो यहाँ पर ये जो दो फंदे हमने बीच में सीधे बनाए इसको आप स्लिप कर सकती है, लेकिन हम इसमें सीधी तरफ से फिर घटाए डालेंगे। तो इसके लिए मैंने ये जितने फंदे हैं इनको मैंने सीधा बना दिया। अब यहाँ से इसको स्लिप करेंगे तो फर्स्ट रो डिज़ाइन के जैसे बनती है वैसे बनाते हुए ये सिलाई हम लास्ट तक बनाएंगे। कटिंग की भी ये फर्स्ट रो है। तो देखिए फ्रेंड्स ये मैंने लास्ट तक कंप्लीट कर दी है और लास्ट के छः फंदे मैंने सीधे बना दिए वाइट कलर से, क्योंकि ये जो दो फंदे हैं ये हमारे डिज़ाइन के हिसाब से है और ये जो दो फंदे हमने स्लिप नहीं किए हैं क्योंकि हमें फिर इसमें घटाना है उल्टे तरफ से। तो देखिए अब ये बैक साइड से डिज़ाइन की भी दूसरी सिलाई और कटिंग की भी दूसरी सिलाई, इन दो फंदों को एक साथ लेके दो का एक करेंगे, एक बार ऐसे एक बार घटाएंगे, फिर इसको इसमें लेंगे और दो का एक करेंगे दो बार, इसको ऐसे लेंगे, दो का एक करेंगे तीन बार, ऐसे लिया, दो का एक किया, ये चार बार, टोटल चार फंदे हमने इसमें घटा दिए। और बाकी दो फंदे जो है ये उल्टे आएंगे, दो फंदे हमें स्लिप करने हैं, फिर दो फंदे उल्टे और दो फंदे हम स्लिप करेंगे। डिज़ाइन की दूसरी सिलाई जैसे बनती है वैसे बनाते हुए इस रो को भी लास्ट तक कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये मैंने उल्टी सिलाई बना के कंप्लीट कर दी है। अब आ जाइए सीधी तरफ से, यहाँ पर हमें तीन फंदे घटाने हैं। देखिए पहले फंदे को ऐसे स्लिप किया, फिर दूसरे फंदे को सीधा बनाया, इसके ऊपर से इसको गिरा दिया, एक ऐसे किया, दो और ये तीन। और बाकी सिलाई जैसे हमारे डिज़ाइन के हिसाब से बनती है थर्ड रो वैसे ही बनाते हुए जाएंगे। दो फंदे सीधे बनाएंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, सीधी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब ये उल्टी तरफ से चौथी सिलाई डिज़ाइन की भी और कटिंग की भी, तो ये यहाँ पर भी हम तीन फंदे कटाएंगे। एक ऐसे लेंगे, दो फंदे एक साथ, दो ऐसे लिया और ये तीन, और बाकी सिलाई वाइट कलर से हम पूरा उल्टा उल्टा बनाते हुए लास्ट तक कंप्लीट कर लेंगे। ऐसे जो फंदे स्लिप किए उसे भी उल्टा बनाएंगे और जो दो फंदे हमने सीधे बनाए सीधी तरफ से उससे भी हम उल्टा बनाते हुए जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर उल्टी सिलाई कंप्लीट कर दी है। अब सीधी तरफ से यहाँ पर फिर से हम तीन फंदे कटाएंगे, फिर उल्टी तरफ से तीन फंदे कटाएंगे, फिर सीधे साइड से दो फंदे कटाएंगे और उल्टी तरफ से दो फंदे कटाएंगे। तो मैं चार सिलाई फिर से बना लेती हूँ, जो कि हमारी ये डिज़ाइन भी इस तरीके से बनेगी। देखिए यहाँ पर तीन फंदे कटाने के बाद ये जो दो फंदे हैं इसे हम उल्टा बना देंगे, फिर इससे सीधा, फिर इसे उल्टा, फिर सीधा, इस तरीके से डिज़ाइन को भी रिपीट करेंगे और कटिंग भी हम कंप्लीट करेंगे। तो चार तीन हमने यहाँ पर घटा दिए दोनों साइड से। अब तीन इस तरफ, तीन इस तरफ, दो इस तरफ, दो इस तरफ, इस तरीके से करते हुए फिर से मैं यहाँ पर दस फंदे और घटा लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने इसमें ये कटिंग कर ली है, चार तीन तीन दो इस तरफ से और चार तीन तीन दो इस तरफ से कर ली है। और बाकी जितने भी सिलाई में फंदे हैं अब हम इनको एक साथ निकाल देंगे और हमारी ये जो आठ सिलाई की डिज़ाइन डिब्बी बनती है ना, ये पूरा कंप्लीट हो गई है। तो अब ये हम इसको ऐसे उतार देंगे, सीधा सीधा बनाते हुए। देखिए एक फंदे को सीधा बनाया, इसके ऊपर से इसको गिरा दिया, फिर इसको भी ऐसे किया और इसके ऊपर से ऐसे गिरा दिया। तो ऐसे ही पूरी सिलाई हम करेंगे, फंदे को ऐसे ही उतारते जाएंगे। देखिए ऐसे। तो देखिए ऐसे उतार लेती हूँ पूरा। और यहाँ पर आपको ना इसको ज़्यादा टाइट करनी है और ना ही ज़्यादा ढीला करके उतारनी है, बस हल्के हाथों से इस तरीके से उतार लेनी है। तो इसको मैं उतार लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने लास्ट तक इसको कंप्लीट कर ली है और ये ऐसे उतार देंगे इसको। और ये जो वाइट कलर का ऊन है ना, इसको हम थोड़ा सा लंबा करके कट करेंगे ताकि फिर हम इसकी सिलाई कर सकें। तो इसको इतना लंबा करके हम कट कर देंगे और यहाँ पर इसको ऐसे करके ऐसे फंसा देंगे, ठीक है। और ये हमारी ये स्लिप बनके बिल्कुल रेडी है। और ये थोड़ा सा आपको इस तरीके से दिख रही है क्योंकि हमने बीच बीच में उल्टे फंदे बनाए हैं ना, इसकी वजह से ये थोड़ा फोल्ड हो रहा है। जब हम इसकी सिलाई करेंगे ना तो ये बहुत फिनिशिंग के साथ आएगी।